गुड मॉर्निंग फिफ्थ क्लास बेटा मैंने आप लोगों को EVS में चैप्टर नंबर थर्टीन स्टार्ट करवा दिया था। चैप्टर नंबर थर्टीन था हमारा प्ले with water ठीक है? जिसमें हमने पानी के साथ अलग अलग एक्सपेरिमेंट करके देखे थे। तो कुछ पार्ट तो हमने पढ़ लिया था, थोड़ा सा पार्ट रिमेनिंग था जो मैं इस वीडियो में कंप्लीट करवा दूँगी और फिर हम इसके क्वेश्चन आंसर और वर्ड मीनिंग्स भी डिस्कस कर लेंगे, ठीक है? जैसा कि मैंने आप लोग को पहले भी बता रखा है वर्ड मीनिंग नोटबुक में करने की ज़रूरत नहीं है। Word meaning just for your help मैं यहाँ पर लिखवा रखी हूँ, जिससे कि जब आप चैप्टर की रीडिंग करें तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो। तो चैप्टर की रिवीजन कर लेते हैं पहले तो जो हम पढ़ चुके हैं वो, और फिर उसके बाद जो हमने पार्ट नहीं पढ़ा था वो मैं आपको बता दूँगी तो वो भी आपका कंप्लीट हो जाएगा। देखो फर्स्टली हमने एक एक्सपेरिमेंट किया था, हमने थ्री ग्लासेस लिए थे और तीनों को हमने हाफ फिल कर लिया था, हाफ फिल यानी आधा आधा भर दिया था। एक में हमने फर्स्ट जो ग्लास था इसमें हमने क्या किया था, हमने पानी में सॉल्ट ऐड किया था यानी कि नमक मिलाया था। सेकंड में हमने शुगर ऐड किया था यानी कि चीनी मिलाया था, और थर्ड में हमने चॉक पाउडर ऐड किया था, ठीक है। और फिर जब हमने इसको घोल दिया था, डिज़ोल्व कर दिया था, तो सॉल्ट तो डिज़ोल्व हो गया था, घुल गया था, शुगर डिज़ोल्व हो गया था, ठीक है, लेकिन चॉक पाउडर डिज़ोल्व नहीं हुआ था। तो इस एक्सपेरिमेंट से हमने ये पता लगाया था कि वाटर में कौन सी चीज़ें डिज़ोल्व हो जाती हैं और कौन सी नहीं होती। फिर हमने क्या किया, फिर हमने क्विक डिसोल्यूशन और लेट डिसोल्यूशन पढ़ा, यानी कि कौन सी ऐसी चीज़ें हम ऐसा क्या करें कि जल्दी डिज़ोल्व हो जाए पानी में कोई चीज़, ठीक है, और कौन से क्या करने से लेट डिज़ोल्व होता है। तो देखो हमने दो ग्लास में पानी लिया था और दोनों में हमने थोड़ा थोड़ा शुगर डाल दिया था। एक ग्लास में तो हमने शुगर को चम्मच से चला दिया था और दूसरे को हमने स्टिर नहीं किया था। स्टिर करना मतलब हिलाना। तो किस कौन से ग्लास में चीनी घुल जाएगी और किसमें डिज़ोल्व नहीं होगी? तो देखो जिसमें हमने स्पून से उसको हिला दिया था, स्टिर कर दिया था, उसमें तो शुगर डिज़ोल्व हो जाएगा, लेकिन जिसमें हमने स्टिर नहीं किया था उसमें डिज़ोल्व नहीं होगा, ठीक है। तो इससे हमें ये पता चला था कि अगर हमें किसी चीज़ को जल्दी से डिज़ोल्व करना है तो हमें उसको स्टिर कर देना चाहिए, हिला देना चाहिए। फिर देखो, फिर हमने पढ़ा था कि कुछ चीज़ें तो ऐसी होती हैं जो वाटर में फ्लोट करती है, फ्लोट मतलब तैरती है, और कुछ ऐसी होती है जो ड्राउन हो जाती है यानी कि डूब जाती है। तो मैंने आप लोगों को बताया था कि ऐसा क्यों होता है। जो चीज़, जो ऑब्जेक्ट पानी से ज़्यादा जिसका वज़न होता है, जिसकी डेंसिटी वाटर से ज़्यादा होती है, वो तो क्या होती है, नीचे जाकर सिंक हो जाती है, पानी में डूब जाती है। और जिसका वज़न कम होता है, जिसकी डेंसिटी वाटर की डेंसिटी से कम होती है, जो लाइट होता है, वो क्या होगा, वो वाटर पे फ्लोट करता रहता है। तो फिर हमने उसमें कई चीज़ें देखी थी कि कौन सी चीज़ें फ्लोट हो रही हैं, कौन सी नहीं हो रही हैं, ठीक है, ये भी हमने डिस्कस किया था। फिर हमने क्या किया था, हम लोगों ने पेन का एक एग्जाम्पल लिया था कि जब हमने कैप लगा के पेन को डाला तब क्या हुआ, फिर जब हमने पेन को पूरा खोल दिया और अलग-अलग पार्ट को डाला तब क्या हुआ, ये हमने किया था, ठीक है। तो यहाँ तक का हम लोगों ने कर लिया था। अब देखो हमें पढ़ना था यहाँ से।
Take half a glass of water and put a lemon into it. Now add a pinch of salt gradually into the glass. After adding 3-4 pinches of salt, what do you notice? Discuss in the class that when the lemon float and water did not get drowned. तो इसमें क्या कह रहे हैं कि water लो, उसको हाफ फिल कर लो, उसमें लेमन ऐड कर दो, नींबू ऐड कर दो, और फिर उसमें क्या करो, पिंच ऑफ सॉल्ट यानी कि थोड़ा सा नमक ऐड कर दो। फिर क्या होगा, जब हम तीन चार पिंच सॉल्ट के डाल देंगे तो आप क्या देखोगे, आप क्या देखोगे, जब आपने थोड़ा नमक डाला तब तो वो जल्दी से घुल गया, और जब आपने तीन चार पिंच और डाल दिया तो क्या होगा, नमक एक बार नीचे जाकर बैठ जाएगा, फिर हमें उसे चम्मच से स्टिर करना पड़ेगा। तो ये तो हमने पहले पढ़ लिया कि किसी भी चीज़ को डिज़ोल्व करने के लिए हमें उसको स्टिर करना पड़ता है। फिर which floats to the top. Take a small transparent bottle of glass or plastic so that things can be seen through. Fill the bottle half with water. Now put 8 to 10 drops of oil into it and cap the bottle. Now shake it well. See what is seen in the bottle. Now leave the bottle unshaken for some time. Now see what happens. अभी क्या कह रहे हैं, एक बॉटल लो ट्रांसपेरेंट जिसके आर पार आपको दिखे, ठीक है, और उस बॉटल में आप क्या करो, उसमें water फिल कर दो, पानी भर दो आधा, ठीक है, और उसमें एट टू टेन ड्रॉप्स किसकी डाल दो, ऑयल की डाल दो, कोई भी तेल डाल दो, और उसको अच्छी तरह बॉटल को कैप लगाकर हिलाकर रख दो। थोड़ी देर बाद आप क्या देखोगे, जो आपने उसमें ऑयल डाला था वो water के ऊपर फ्लोट कर रहा है, वो ऑयल ऊपर तैर रहा है। क्यों तैर रहा है? क्योंकि ऑयल की डेंसिटी कैसी होती है, लाइट होती है water से, तो ऑयल जाकर घुलता नहीं है और वो ऊपर तैरता रहता है, ठीक है। फिर यहाँ पर हमने कोई चीज़ देखी, जैसे इसमें देखो क्या लिखा है, one day when the milkman called mother sent Saloni along with a container to bring milk. When uncle the milkman measured the milk in litre and gave it to Saloni, she immediately asked, uncle the shopkeeper gives us sugar, rice, pulses, wheat etcetera measuring in kilograms. Do you also give milk in kilograms? Uncle said, dear, we measure milk, kerosene etcetera liquid things in liters. These days milk is also sold in bottles. This is also measured in liters. अब देखो इसमें क्या हुआ, एक दिन जब मिल्क मैन आया, जब दूध वाले भैया आए, तो मम्मी ने सलोनी को भेजा, ठीक है, कंटेनर लेकर, पतीली लेकर। तो जब अंकल उसमें नाप कर दूध डाल रहे थे तब सलोनी ने पूछा कि अंकल जो दुकानदार होते हैं वो तो हमें हर चीज़ किलोग्राम में नाप कर देते हैं, तो क्या दूध भी किलोग्राम में नापते हैं? तब अंकल ने उसे बताया कि जो दूध होता है, जो भी लिक्विड चीज़ होती है, है ना, जो भी तरल पदार्थ होते हैं, उनको हम किस में नापते हैं, लीटर्स में नापते हैं, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर ये क्वेश्चन भी आपको करना है, इसके आंसर्स मैंने यहाँ लिख दिए हैं, आपको ये क्वेश्चन भी करना है। इस क्वेश्चन में देखो क्या पूछा है कि ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें आपके घर पर जो आती है जिसको किलोग्राम में नाप सकते हैं। तो कौन-कौन सी चीज़ें, सब्जियाँ हैं, राइस है, ठीक है, चावल है, फ्लोर है यानी कि आटा है, पल्सेज है और सीरियल्स हैं। ये ऐसी चीज़ें हैं जो किलोग्राम्स में आती हैं।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा है कि ऐसे कौन कौन सी चीज़ें आपके घर में हैं जो कि लीटर्स में नापी जाती हैं, तो वो कौन कौन सी है, जैसे मिल्क, ऑयल, वाटर, घी, बटर मिल्क, बटर मिल्क यानी छाछ, ये सारी वो चीज़ें जो लीटर में नापी जाती है। यानी जो भी लिक्विड चीज़ होती है कि उसको हम किसमें नापते हैं, लीटर में नापते हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको आपको अपने नोटबुक में ज़रूर करना है, ठीक है। फिर देखो यहाँ पर हमें कहा गया है कि आप तीन चार अलग-अलग बर्तन लो और उसमें नाप के देखो कि एक एक लीटर की कितनी चीज़ें आ सकती। जैसे कि आपने एक बड़ा सा बाउल लिया, ठीक है, और उसमें पानी भरने की कोशिश की तो उसमें कितना पानी आ सकता है, दो लीटर पानी आ सकता है। आपने कोई कढ़ाई लिया या पैन लिया, उसमें कितना पानी आ सकता है, एक लीटर आ सकता है। आपने जग लिया तो जग में कितना लीटर पानी आ सकता है, हाफ लीटर यानी आधा लीटर। और अगर आप किसी बाल्टी में भर रहे हैं तो उसमें कितना लीटर पानी आ सकता है, पाँच लीटर। ये भी आप करेंगे। और इससे पहले जो मैंने आप लोगों को यहाँ पर बॉक्स बताया था शुगर, सॉल्ट, शुगर और चॉक पाउडर वाला, ये भी आपको करना है नोटबुक में, ठीक है। इस वाले चैप्टर में आपको बहुत सारे टेबल्स बनाने पड़ेंगे, ठीक है। अब देखो जैसे ये क्वेश्चन है, इसमें हमें टेन थिंग्स बताने थे जो कि डिज़ोल्व हो सक-, हो सकता है या फ्लोट हो सकता है, ड्राउन हो सकता है। मतलब हमें दस ऐसी चीज़ें बतानी है जो पानी में घुल सकती हैं, दस ऐसी चीज़ें बतानी है जो पानी पे तैरती है, और दस ऐसी चीज़ें बतानी है जो पानी में डूब जाती है। तो ये मैंने आपको लिख कर दे दिया है, आप इसमें से देखिएगा। फिर यहाँ क्वेश्चन पूछा है चॉक पाउडर डिजॉल्व हो जाता है पानी में, ट्रू या फॉल्स। तो हमने पढ़ा था कि चॉक पाउडर पानी में डिजॉल्व नहीं होता है, तो ये फॉल्स है। सेकंड क्वेश्चन में हम लोगों को कहा गया है कि ये ये चीज़ें उन्होंने दे दी और कहा है कि इनमें से कौन-कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो पानी में फ्लोट होंगी और कौन सी ऐसी हैं जो डूब जाएगी। तो हमने लिख दिया पंख, paper, feather, paper, piece of wood, pencil और लीफ क्या होगी, ये तो फ्लोट करेगी, तैरेगी। और rock, piece of glass, coin, bangle and chalk क्या हो जाएँगे, डूब जाएँगे। फिर यहाँ पर हमें कुछ चीज़ें दी गई हैं कि कौन सी चीज़ें डिज़ोल्व हो जाएगी पानी में और कौन सी नहीं होंगी। तो बेटा यहाँ पे देखो, यहाँ पे फ्लोट लिखा था तो मैंने इसको कट करके यहाँ डिज़ोल्व लिखा है, तो आपको भी यही लिखना है। क्वेश्चन में भी मैंने यहाँ पर कट करवाया है तो यहाँ आप भी यही लिखेंगे जो मैंने लिखा है, ठीक है। तो हमने लिखा सॉल्ट, शुगर, कलर, मिल्क और एलम, ये तो डिज़ोल्व हो जाएँगे, घुल जाएँगे पानी में। ऑयल, चॉक पाउडर, घी and particles of soil dissolve नहीं होंगे, ठीक है। तो ये बॉक्स भी आपको बनाना है। फिर यहाँ पर हमें कुछ चीज़ें दी गई है और कहा है कि इनमें से कौन सी चीज़ें तैरेगी और कौन सी डूब जाएगी। तो हमने लिखा पेंसिल और खाली प्लास्टिक के बॉटल तो तैरेगी, बाकी ऑयल पिन हो या की हो या ब्रिक हो, ब्रिक यानी ईंट हो या फिर पत्थर हो बड़ा सा या फिर नेल्स हो, ये क्या होंगे, ये डूब जाएँगे, ठीक है। आपको ये पूरे पूरे क्वेश्चंस लिखने हैं और फिर ऐसा आपको एक एक पेज पर ये बनाना है टेबल।
फिर यहाँ क्वेश्चन पूछा है why does sugar get dissolve faster in hot water as compare to cold water cold water से ज़्यादा जल्दी गर्म water में यानी हॉट वाटर में चीज़ें क्यों घुल जाती है? तो हमने आंसर दिया micro particles of hot water are more dynamic than cold water जो गर्म पानी में या गर्म किसी लिक्विड में जो पार्टिकल्स होते हैं वो ज़्यादा डायनेमिक होते हैं, है ना, ज़्यादा एक्टिव होते हैं। तो इसके कारण वो ज़्यादा स्पीड में घूमते हैं। तो जब हम लोग गर्म पानी में किसी चीज़ को घुमा मिलाते हैं तो वो ज़्यादा जल्दी डिज़ोल्व हो जाता है एज़ कंपेयर टू ठंडा पानी। क्यों? क्योंकि गर्म पानी के जो पार्टिकल्स होते हैं वो ज़्यादा डायनेमिक होते हैं, वो जल्दी एक्टिव होते हैं, ठीक है, इसलिए वो घुल भी जल्दी जाते हैं और ठंडे पानी में लेट घुलते हैं। फिर है some some things float on water while some others get drown, why does this happen? कुछ चीज़ें तो पानी में तैरती है और कुछ चीज़ें डूब जाती है, ऐसा क्यों होता है? तो हमने आंसर लिखा when an object is inserted into the water then it should remove equal amount of water as per its volume. हमने लिखा कि जब हम पानी में किसी चीज़ को डालते हैं, किसी ऑब्जेक्ट को डालते हैं, तब क्या होता है, जितना भारी वो ऑब्जेक्ट होता है उतना ही पानी में से वो पानी उस बर्तन में से निकल जाना चाहिए, ठीक है। If the weight of the water remove by that object is more, अगर देखो सिंपल सी बात है कि अगर जिस चीज़ को हम पानी में डाल रहे हैं उसका वज़न पानी से हल्का है, लाइट है, तब तो क्या होगा, वो पानी के ऊपर फ्लोट करेगा। और जिस चीज़ को हम डाल रहे हैं उसका वज़न पानी के वज़न से ज़्यादा है, डेंसिटी ज़्यादा है, तो वो क्या होगी, क्योंकि उसका वज़न ज़्यादा होगा वो पानी में नीचे जाकर बैठ जाएगा। तो इसलिए हमने आंसर लिखा है when an object is inserted into the water then it should remove equal amount of water as per its volume. उसके वज़न के हिसाब से उसको उतना ही पानी छलकाना होता है। अगर उसका वेट water जो निकला है उसका वेट ज़्यादा है ऑब्जेक्ट से, तब तो क्या होगा, ऑब्जेक्ट फ्लोट करेगा और वरना ऑब्जेक्ट सिंक हो जाएगा। सिंक मतलब डूब जाएगा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्वेश्चन आंसर्स हैं, इनको लर्न ज़रूर कर लेना। तो इस तरह हमारा चैप्टर नंबर थर्टीन कंप्लीट हो गया है। फिर भी अगर इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे लाइव क्लास के टाइम पर पूछ सकते हैं। जितने भी मैंने टेबल्स आप लोगों को बताएं, चाहे वो ये वाला टेबल हो और चाहे ये क्वेश्चन आंसर्स हो, ये सब आपको नोटबुक में करना है। मैंने यहाँ लिख दिया इन नोटबुक, ठीक है, इन नोटबुक, तो ये सब आपको नोटबुक में करना है। ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है, इसमें से काफ़ी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो चैप्टर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो पूछना, चैप्टर की रीडिंग करना खुद से और चीज़ों को समझने की कोशिश करना। फिर भी नहीं समझ में आया तो आप मुझसे पूछ लेना। मिलेंगे फिर अपने नेक्स्ट क्लास में। Till then bye, take care.